हरे कृष्णा। तो विषय है द्वेष। इस संसार में हर व्यक्ति किसी न किसी से द्वेष करता है। हम अगर किसी की सफलताओं को देखकर खुश नहीं होते तो ये वास्तव में द्वेष ही कहलाता है। क्यों है वास्तव में द्वेष हमारे हृदय में? और द्वेष करने से जिससे द्वेष करते हैं उसको कोई नुकसान नहीं, द्वेष करने वाले को ही नुकसान हो जाता है। हम प्राय अपनी पूरी चेतना एक ऐसी व्यक्ति पे लगा देते हैं जिससे हमारा कोई दूर दूर तक कुछ लाभ नहीं है। तो इसीलिए गीता में भगवान कृष्ण कहते हैं कि ये जो द्वेष है अंततः उनके प्रति ही है, क्योंकि भगवान की सृष्टि में किसी के पास कोई योग्यता और किसी के पास कोई योग्यता, अगर कोई अधिक सफल भगवान की कृपा से कुछ कर्मों से प्राप्त होता है तो ये अंततः द्वेष हम भगवान के प्रति ही कर रहे हैं। इस द्वेष से मुक्ति कैसे पाई जाए? तो इसीलिए जितना हम भगवान से प्रेम करेंगे उतना हमारा द्वेष इस संसार में और उनके जीवों से समाप्त होगा।